नमस्कार, आप देख रहे हैं Caru News, आपके साथ मैं हूं श्रुति श्रीवास्तव। आज आपको ये बताएंगे कि प्रधानमंत्री ने जिस प्रकार से यूपी विधानसभा की कमान संभाली थी, अब गुजरात चुनाव के लिए भी किस प्रकार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब मैदान में उतरने के लिए तैयार है। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से कई महीने पहले ही पीएम नरेंद्र मोदी ने कमान संभाल ली थी। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन हो या फिर अलीगढ़ में यूनिवर्सिटी का शिलान्यास, कई आयोजनों से उन्हें शिरकत की थी और भाजपा के चुनावी अभियान को धार देने का काम किया था। यही वजह थी कि चुनाव के ऐलान के वक्त जब आयोग ने कोरोना की पाबंदियां लगाई तो कहा गया कि भाजपा तो पहले ही काफी प्रचार कर चुकी है। कुछ ऐसा ही पीएम नरेंद्र मोदी गुजरात में भी करते नजर आएंगे। राज्य में साल के अंत में चुनाव होने वाले और भाजपा ने एक तरह से प्रचार अभियान की शुरुआत कर दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18 अप्रैल को तीन दिनों के दौरे पर जाने वाले हैं। इससे पहले मार्च में भी वह गए थे। इस तरह यूपी विधानसभा चुनाव के रिजल्ट के बाद यह उनका दूसरा गुजरात दौरा होगा। 11 मार्च को यूपी समेत चार राज्यों में जीत के बाद उन्होंने अहमदाबाद में एक बड़ा रोड शो किया था। गुजरात यूनिट के लोगों का कहना है कि अब पीएम नरेंद्र मोदी का दौरा भाजपा के प्रचार अभियान की तरह शुरू के एक तरह शुरुआत होगा और कार्यकर्ताओं में उत्साह भरने का काम करेगा। इस दौरे में पीएम नरेंद्र मोदी आदिवासी बहुल जिले दाहोद का दौरा करेंगे। इसके अलावा बनासकांठा जाएंगे, जो खेती और दूध के उत्पादन के लिए अग्रणी है। यहाँ वह कई डेयरी प्रोडक्ट्स का उद्घाटन करेंगे। यहाँ पर महिला दूध उत्पादकों और किसानों से बात करेंगे। इसके अलावा जामनगर में आयुर्वेदिक सेंटर के उद्घाटन कार्यक्रम में भी वह मौजूद रहेंगे। 20 अप्रैल को पीएम मोदी दाहोद जाएंगे और यहां एक बड़ी रैली को संबोधित करने वाले हैं। उनके पहले 10 अप्रैल को होम मिनिस्टर अमित शाह भी गुजरात के दौरे पर गए थे। भाजपा के नेताओं का कहना है कि अगले कुछ महीनों में पीएम नरेंद्र मोदी हर महीने गुजरात आ सकते हैं। इन सभी दौरों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई परियोजनाओं के उद्घाटन का भी शिलान्यास भी करेंगे और इसके साथ ही पार्टी के प्रचार अभियान को भी गति मिलेगी। पीएम नरेंद्र मोदी के बाद कई केंद्रीय मंत्री भी अगले महीने से गुजरात के दौरे पर आ सकते हैं। तो यानी कि अब गुजरात पर पूरा bjp का फोकस हो चुका है, चाहे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, गृह मंत्री अमित शाह हो, चाहे जेपी नड्डा हो, चाहे जितने भी केंद्रीय मंत्री हैं bjp के, जिन्होंने प्रचार प्रसार धुआंधार तरीके से उत्तर प्रदेश विधानसभा में किया था, उसी प्रकार गुजरात की विधानसभा में भी करेंगे और जीत का परचम लहराएंगे। और यही शायद एक रणनीति है bjp की कि वो समय से पहले काम करना शुरू कर देती है और जब समय होता है तब अपने काम को और धार देने लगती है और इसी वजह से शायद वो जीत हासिल करती है। विपक्ष को भी नजर बनाना चाहिए कि क्या वो रणनीति बनाए और किस प्रकार से वो सत्ता पक्ष को मजबूती से खड़े होकर उसका मुकाबला करे। धन्यवाद।